असलाम अलेकूम मेरा नाम है अफाक और आप देखते हैं मेरा YouTube चैनल आज मैं बात करूंगा AI टेक्नोलोजी की AI टेक्नोलोजी आज कल बहुत कीज जादा पॉपुलर हो रही है और हर चीज में AI को मतलब इंक्लूट किया जा रहा है वो चाहे किसी भी किसम की हो चाहे एप्स ह हो या कंप्यूटर से रेलेट हो या मुबाइल से रेलेट हो या कैमरे से रेलेट हो या पिक्चर या टाइपिंग सब कुछ AI बेस हो रहा है तो आजकर एक टूल बहुत जादा पॉपुलर हुआ है मिट जैर्णी के नाम से एक टूल है AI का जिसमें आप अपनी मर्जी कमां करती है उसके बाद अगर आप कोई और टूल प्री इसमाल कर रहे हों तो उसमें भी लिमिटेट ऑप्शन होते हैं बहुत लिमिटेट मतलब इमेजेस आप बना सकते हैं और उसके बाद फिर आपको करना पड़ेगा आज मैं इस वीडियो में पहाद करूंगा एक ऐसी प्र उसमें ये चीज़ नहीं आई है लेकिन उनकी एप्रिकेशन में ये AI सर्वेस एवेलेबल है मैं बात कर रहा हूँ कैपकर्ट की कैपकर्ट एक बहुती बेस्तरीन किसम का AI टूल है और बहुती बेस्तरीन एडिटिंग एप भी है उसमें मतलब एक प्रफेशनल तरीके से आप अपनी वीडियो एडिट कर सकते हैं लेकिन उसमें अभी एक आप्शन पुला है जो के AI इमेज जर्नेरेट करने का आप्शन ह जैसे अपनी एक कमांड डालते थे ऊस कमांड के मताबग जो हम उसे कामांड के मताफिकेशन बताते हैं वो हमेंज कर देता तो CapCut ने अब क्या किया है कि CapCut में भी यह service available है और आप unlimited मतलब आप जो चाहें उससे बना सकते हैं मतलब unlimited आप वीडियो का background बनाना चाहते हैं वो बना सकते हैं आप image create करने चाहें वो create कर सकते हैं जारे बहुत जादा accurate तो नहीं होते हैं मतलब आप अगर उससे बोलें के मिनारे पाकिसान बना दे या मस्का टावर बना दे तो भाई वो तो बना के नहीं देगा मतलब उसके data के मताबिक जो चीज होगी वो आपको provide कर देगा लेकिन इससे जादसा है मतलब AI technology use करने का मस्तद यह होता है कि कुछ ऐसी चीज़े बनाएं जो normally हम लोग नहीं देख सकते हैं लेकिन AI जो software होता है ना मतलब वो बहुती मज़ेगा होता है आप अगर एक दफ़ा उसको command दें और फिर वो आपके सामने में image निकल के आए तो आप उसके मतलब fan हो जाते हो और आपका दिल चाहेगा कि मैं different type of pictures बना के देखे हैं और उसमें क्या-क्या वो बहुत है interesting चीज होती है तो मैंने mid journey यूज किया है mid journey यूज करने के बाद मैंने उसके जितने भी मेरे पास free functions से मैंने यूज करके उसको खतम कर दिया अब मेरे पास available नहीं है तो मैंने अब cap cut को यूज करने शुरू किया है cap cut के जर्गे मैं images बना सकता हूं अपने video के background ब इसमें image create कर सकते हैं और बहुत ही easy है मतलब जैसे mid journey में बहुत easy था उसी तरह यहां भी बहुत easy है और यहां पर हमारी history यह पूरी record में रखता है मतलब आपको सर्फ यह करना होगा कि अपने cap cut में जाके उसको एक दवा login करने login करेंगे तो यह option कुलेगा अगर login नहीं करें करेंगे सिर्फ अपने app download की और app को use करने शुरू कर दिये तो इसमें जाक्षान ही होगा cap cut एक बहुत ही बेस्टीन application है इसमें editing के इलावा बहुत सारी चीज़े हैं और वक्तन वक्तन इसमें update साथी रहती है तो इसको use करके देखें इस वीडियो में फिलहाल इतना ही मिलत इन एक्स वीडियो में अपना और अपनी फैमिली का खाया रखतेगा अलाँ खेद